यह जो बूल सवाल है कि दस्तिया बोज बच्चों पर जादा नहीं होना चाहिए यह सब की मांग होती है और इससे सरकार सेहमत है और इसलिए बहुत सारे प्रयास कर रहे है इसमें प्रयास के प्रयास में नहीं है कि बोज़ारी ने ये एक सिफरिस की कि पहले दूसरे में केवल दो बुक्स रहेंगे और तीसरी में और पाच्वी तक केवल तीन किताबे रहेगी NCRT में ये किताबे उपलब्द भी करें जो बिल्कुल और ये इप फर्मेट में भी उपलब्द है जिनको वो सुविदा लेनी है CBSC ने ये कहा कि जल्दी में दो तक ज़्यादा किताबे नहीं लाए जाए और अनेक राज्यों ने जो प्रयोग किया है 36 गड़ ने पिछले साल के स्टूडंस के किताबे स्कूल में एक सेट दिया है स्टूडंस को तो students के not book और school में ही रहते हैं books और notebooks और घर में घर के रहते हैं तो वो without बस्ता आते हैं और they come without back they study in this school do school work there in the those notebooks and go to home and do their notebook so every state कर रहा है आज ही मैंने आज के newspaper में भी आया है telangala में बस्ते के बोज से आज़ा दी और कितना अधिक्तम वज़न हो उसका उन्होंने किया है तामिल नाड़ू ने ट्राइस सेमिस्टर की है और हर चार मेने के लिए एक किताब छोटी छोटी छापी है तो एक सेमिस्टर जैसा ट्राइस सेमिस्टर का तरीका है तो उससे किताबे कम हुई है महराश्ट्रे में लगबख 30,000 स्कूलों में डीजिटल सिक्षाच जिसमें 2000 स्कूलों के बच्चों के हाथ में टैबलेट्स है और बच्चों से नोटबुक्स भी लिखते भी है और उससे साथ साथ एक बड़ी बात हो रही है कि केंद्री विद्याले ने भी 25 केंद्री विद्याले में इस साल आठवी के बच्चों को टैबलेट डेकर एक पाइलेट प्रॉजेक्ट शुरुक किया है तो सारा प्रयास है कि बोज कम हो और सही बोज ले जाए इस बार हमने शिक्षन म आए थे और सबने इस विशे पर भी विचार किया है और बहुत नहीं नहीं सोलुशन के साथ आ रहे हम भी चाहते हैं कि प्रदेश भी प्रयोक करें वाज्य सरकारी भी करें और कुल बोज कम हो यह हमारा उद्देश है